सीमा सचिन की प्रेम कहानी के चर्चे गली-गली में हो रहे हैं बच्चा-बच्चा सीमा हैदर सचिन मीडा के किस्से से वाकिफ है सीमा सचिन को लाखों की नौकरी के साथ ही फिल्म में काम करने का ओफर भी आया है वहीं इस बीच खबर सामने आ रहे हैं कि सीमा हैदर 2024 लोगसभा चुनाव में सामसदी का चुनाव लड़ सकती है जानकारी सामने आई है कि सीमा को NDA के सायोगी दल और केंद्रिय मंत्री रामदास अठावले की पार्टी Republican Party of India से इसका ओफर मिला है और सीमा हैदर ने इस प्रपोजल को स्विकार कर लिया है पार्टी के राष्ट्रे उपाध्यक्ष मासूस किशोर ने बताया कि सीमा हैदर को पार्टी की तरफ से ये नियोता मिला है और सीमा को महिला संगठन का अध्यक्ष बनाया जा सकता है च्योंकि सीमा की बोलने में अच्छी पकड़ है तो इसलिए उन्हें पार्टी प्रवक्ता का पद भी दिया जा सकता है हाला कि अभी एजिंशियों कोई clean shit का इंतजार है उसके बाद ही फैसला सारवजनिक किया जाएगा जब से सीमा की सचिन के घर में एंट्री होई है जब से दोनों किसी सेलेब से कम नहीं नज़र आ रहे हैं दोनों के इंटरव्यू पर इंटरव्यू हो रहे हैं यही नहीं सोशल मीडिया पर भी दोनों की fan following लगातार बढ़ रही है अब तो यू कह सकते हैं कि वहीं पाकिस्तान से आई सीमा हैदर सचिन के लिए लोटरी बन कर आई है